नालंदा जिले के कागजी मोहल्ला में सेक्स रैकेट का पर्दाफाश हुआ। दरअसल नालंदा एसपी को सूचना मिली थी कि कागजी मोहल्ले में सेक्स रैकेट चलाई जा रही है। सूचना के आधार पर एसपी के निर्देश पर सदर डीएसपी डॉक्टर मोहम्मद शिबली नोमानी के नेतृत्व में पुलिस टीम मौके पर पहुंची, जहां से 4 युवतियों को आपत्तिजनक स्थिति में हिरासत में लिया गया। साथ ही सेक्स रैकेट के संचालक डॉक्टर उमेश कुमार को भी गिरफ्तार किया गया है। वहीं सदर डीएसपी ने बताया कि मौके से कई आपत्तिजनक सामान भी बरामद किए गए। फिलहाल हिरासत में ली गई युवतियों से पूछताछ चल रही है।
मिली थी, ये कागजी मोहल्ला है जो टिकुली पर वाली गली है, उसमें उस सूचना पे पुलिस अधीक्षक महोदय के दिशा निर्देशन में हम लोगों ने कार्रवाई किया वहाँ, जहाँ से 3 युवतियों को इस कारोबार में जो संलिप्त थी उनको रेस्क्यू किया गया है। और जो मेन सरगना जो उस पूरे कारोबार के हैं, जो उस मकान के ऑनर भी हैं, उमेश कुमार सिंह, उनको हिरासत में लिया गया है और कुछ आपत्तिजनक जो सामान है उनकी बरामदगी हुई है।
जी, हमारे साथ हमारे सहयोगी राकेश जुड़ चुके हैं। राकेश, ये जो सेक्स रैकेट का पर्दाफाश हुआ है, इसमें क्या कुछ अपडेट है अब तक?
जी तामरा, बताना चाहूंगा कि ये जो पूरा मामला है वो पिछले कई महीनों से इस तरह का ये धंधा इस मकान में चल रहा था, जिसकी जानकारी स्थानीय लोगों के द्वारा पुलिस अधीक्षक को दी गई थी। उस पर कार्रवाई करते हुए जिन युवतियों को गिरफ्तार किया गया है उसे पूछताछ में हालांकि उनका कहना है कि हमें ये दलदल में नौकरी के नाम पर झांसे देकर रखकर ये ढकेला गया है और किसी तरह का नौकरी मिला नहीं, फिर उसके बाद हम लोग धीरे धीरे इस दलदल में धंस चुके थे, जिससे निकलना बहुत मुश्किल लग रहा था। हालांकि जैसा कि थाना प्रभारी के अनुसार वो जो संचालक हैं, जो पकड़ाए गए संचालक हैं, उनका आपराधिक इतिहास भी कुछ रहा है, क्रिमिनल किस्म के ये व्यक्ति हैं और दबंगई से डर से भी लोग इस काम में जूझे हुए थे, जैसा कि युवतियों द्वारा बताया गया है। जी।
जी, तमाम जानकारियों के लिए शुक्रिया। तो नालंदा जिले के कागजी मोहल्ले में सेक्स रैकेट का पर्दाफाश हुआ है, जिसके संचालक डॉक्टर उमेश कुमार बताए जा रहे हैं, जिनका पहले भी आपराधिक इतिहास रहा है।